आपके मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए, उसके संरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को इस बात का अधिकार मिला हुआ है कि वो रीट जारी करे, यानी कि वो एक आदेश जारी करे और उस आदेश में आपके सुरक्षा का एक भाव होगा। जैसे मैं आपको एक एक रीट बताते हुए चलूंगा और जो बात मैंने अभी बताया है कि किस तरीके से आपको संरक्षित करती है, वो चीजें आप देखते हुए चलते चले जाएंगे। ठीक है, चलिए। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कंपटीशन कम्युनिटी के यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं रीट्स के ऊपर में, यानी कि हम लोग रीट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि रीट जारी कौन करता है, यानी कि रीट होता क्या है। तो नॉर्मली हालांकि लिखा हुआ आपको हर चीज़ मिल जाएगा, लेकिन आप समझिए और मैं एक एक चीज़ रीड करके बात भी करूंगा। रीट जो होते हैं ना, इसको न्याय का झरना कहा जाता है, न्याय का झरना भी इसे कहा जाता है। एग्जाम का क्वेश्चन है कि न्याय का झरना किसे कहा जाता है, तो रीट को कहा जाता है। जारी कौन करते हैं, तो जारी आपका सुप्रीम कोर्ट, यानी कि एससी, यहाँ पे एससी लिखा हो तो इसका मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, मैं दूसरे कलर से कर दूं। जारी एससी और एचसी, एचसी का मतलब होता है हाई कोर्ट, यानी कि एससी और एचसी दोनों जारी कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट जो जारी करेगा वो आर्टिकल 32 के अंतर्गत, आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट जारी करते हैं, और हाई कोर्ट जो रीट जारी करते हैं आर्टिकल 226 के अंतर्गत। तो हाई कोर्ट कौन से आर्टिकल के अंतर्गत जारी करेगा, 226, और सुप्रीम कोर्ट कौन से आर्टिकल के अंतर्गत जारी करेगा, तो 32। इसको आप अच्छे तरीके से ध्यान में रख लीजिएगा, इसको आप अच्छे तरीके से लिख लीजिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से आ जाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत रीट जारी करते हैं और हाई कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत रीट जारी करते हैं, यह क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। अब अगला पॉइंट यह है कि रीट कितने प्रकार के होते हैं, तो रीट पांच प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के। इतना सारा बात हो गया। पॉइंट यहां पर यह है कि रीट जारी क्यों करता है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, दोनों में से कोई रीट जारी क्यों करेगा। तो देखिए, जब भी फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है, जब कभी भी फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो तो आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं और आपके फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए, मेरी बात अच्छे तरीके से समझिएगा, आपके मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए, उसके संरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को इस बात का अधिकार मिला हुआ है कि वो रीट जारी करे, यानी कि वो एक आदेश जारी करे और उस आदेश में आपके सुरक्षा का एक भाव होगा। जैसे मैं आपको एक एक रीट बताते हुए चलूंगा और जो बात मैंने अभी बताया है कि किस तरीके से आपको संरक्षित करती है, वो चीजें आप देखते हुए चलते चले जाएंगे। ठीक है, चलिए, तो दो तीन क्वेश्चन जो एग्जाम का किया उसको आपको समझ में आ गया होगा। पहला क्वेश्चन ये है कि फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए रीट जारी किया जाता है, एक। दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत, तो 32, हाई कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत, तो 226 के अंतर्गत रीट जारी करते हैं। ये दोनों बातें यहाँ पे हो गई।
अब अगला बात यहाँ पे समझिएगा कि रीट कितने प्रकार के होते हैं, तो पांच प्रकार के। ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है कि रीट कितने प्रकार के होते हैं, तो पांच प्रकार के रीट होते हैं। There are five types of writ, ठीक है। सबसे पहला, हालांकि पांचों नाम मैं एक साथ ले सकता हूं, लेकिन मैं एक एक करके आपके साथ बात करता हूं। तस्वीर लगा रखा है, तस्वीर के साथ कोरिलेट करके हम लोग बात करेंगे। सबसे पहला हमारा है हेबियस कॉर्पस, पहला रीट है ये हेबियस कॉर्पस, फर्स्ट रीट। बंदी प्रत्यक्षीकरण हिंदी में, हिंदी English वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, हिंदी English दोनों में लिखा हुआ। पहला रीट हमारा क्या है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। अब पॉइंट यहां पर यह है कि इसका मतलब क्या होता है। कोई भी रीट जब हम पढ़ाएंगे तो उसमें आप ये देखेंगे कि मैं उसका पहले मतलब बताऊंगा कि इस रीट का मतलब क्या होता है। दूसरी बात, ये किसके खिलाफ जारी करेगा, यानी कि कौन से ऐसे अथॉरिटी है जिसके खिलाफ में ये रीट जारी किया जाएगा। और तीसरी बात, किस संदर्भ में जारी किया जाएगा, यानी इसका कनेक्शन क्या है, क्यों जारी किया जाएगा। तो ये दो बातें हैं, एक मतलब, दूसरा किसके खिलाफ और तीसरा क्यों। ये तीनों चीज हम आप बताते हुए आपके साथ चलेंगे। तो हेबियस कॉर्पस की अगर बात करें तो इसका मतलब होता है to have the body of, यानी को प्रस्तुत किया जाए या सशरीर प्रस्तुत किया जाए। कहीं कहीं हो सकता है आपको लिखा मिल जाए सशरीर प्रस्तुत किया जाए, ये बातें मिल सकता है, तो आप परेशान नहीं होंगे इसको लेकर के, ठीक है। To have the body of का मतलब होता है को प्रस्तुत किया जाए। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जो अभियुक्त है, यानी सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि जो परेशानी में है, जी, जी, जिस जिसके लिए हम रीट जारी कर रहे हैं, उसको लेके आओ, उसको लेके आओ, ठीक है। एक दूसरी बात यहां पे क्या कहता है कि ये क्यों जारी किया गया, क्यों, तो सबसे नीचे आप देखेंगे क्यों का जवाब है। क्यों का जवाब है against the illegally detention of a person, यानी कि किसी भी व्यक्ति को गलत तरीके से, यानी कि गैर कानूनी रूप से अगर आप हिरासत में रखे हैं तो उसके खिलाफ में यह जारी किया गया है। अब गैर कानूनी रूप से हिरासत में कभी-कभी क्या होता है कि आप देखते हैं गलत तरीके से अरेस्ट हो जाता है, तो फिर उसके तरफ पूरा एकदम मीडिया ट्रायल भी और दुनिया भर की कहानी चलने लगती है, आप जान रहे होते हैं। लेकिन वहाँ पे एक संवैधानिक ट्रायल भी है, एक संवैधानिक नियम भी है कि उसको लेकर के कोर्ट में जाता है और वो छूट सकता है अगर गलत तरीके से है तो। कभी-कभी ये होता है कि किसी की अरेस्ट, यानी कि कोई जो बंद, बंदी है जेल में, उसका टेन्योर पूरा हो चुका है और फिर भी उसको जेल में रखे हुए है, तो वो भी एक गैर कानूनी तरीके से ही अरेस्ट हुआ। और भी बहुत तरीके के हिरासत और डिटेंशन होते हैं, इसको आप एक बार समझिएगा, ठीक है। तो किसके खिलाफ जारी होगा, तो गैर कानूनी रूप से अगर किसी को हिरासत में रखें तो उसके खिलाफ। किसको, तो ये होगा प्राइवेट इंडिविजुअल को और पब्लिक अथॉरिटी। यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ है, issue against public authority and private individual, यानी कि ये इशू होगा किसी भी सरकारी अथॉरिटी या किसी भी प्राइवेट, जो कोई प्राइवेट व्यक्ति हो, किसी ने किसी को बंदी बना रखा है, या कोई कंपनी है जो बंधुआ मजदूरी वगैरह भी इसके अंतर्गत ला सकते हैं आप, तो वो जो डिटेंशन किया हुआ है, जो हिरासत में रखा हुआ है, वो गैर कानूनी रूप से अगर रखा हुआ है तो यहाँ पर इसके खिलाफ रिट जारी होगा। अगर ये गैर कानूनी नहीं है, ये कानूनी है, तो फिर ये रिट जारी नहीं होगा, तब तो ये कोई बात नहीं है।
तब ये रीट जारी नहीं होगा। तो यहाँ पे समझ में आ गया हेबियस कॉर्पस। अब इस तस्वीर से हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये लड़की को हिरासत में लेके जाया जा रहा है पुलिस के द्वारा, और ये लड़की कह रही है कि तुम हमें गलत तरीके से हिरासत में रखे हो, हम छूट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट हमारे साथ है या हाई कोर्ट हमारे साथ है, या ये कह रही है कि आर्टिकल 32 हमारे साथ है, आर्टिकल 226 हमारे साथ है, article 32 supreme court, article 226 high court. ये बात बार बार मैं वो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है और आप वहां पे परेशान हो जाते हैं। तो पहला रीट क्या देखा, हेबियस कॉर्पस। लड़की क्या कह रही है, हमको तुम गलत तरीके से अरेस्ट कर रही हो। किसको कह रही है, पुलिस वालों को। पुलिस क्या है, पब्लिक अथॉरिटी। यहाँ पे लिखा ना मैंने पब्लिक अथॉरिटी। गलत तरीके से लेके जा रहे हो, हम छूट के आ जाएंगे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हमारे साथ है। समझ में आ गया। अगला अगला रीट हम लोग बात कर रहे हैं और अगला रीट है हमारे पास मैनमस, यानी कि परमादेश। परमादेश ये रीट क्या कहता है, जैसा कि हम हमेशा बताएं कि उसका मतलब बताएंगे, किसके खिलाफ में और क्यों, ये सारी बात बताएंगे। इसका मतलब है बी कमांड, हम आदेश देते हैं। ये कौन आदेश देगा, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट आदेश देगा। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत, 32। हाई कोर्ट किस आर्टिकल के अंतर्गत, 226। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ये आदेश देगा। क्या आदेश देगा कि कि अपने काम को करें, टू परफॉर्म पब्लिक ड्यूटी। चूंकि आप अपना काम अच्छे तरीके से नहीं कर रहे हैं तो हम आपको आदेश देते हैं कि अपना काम आप अच्छे तरीके से कीजिए। ये सुप्रीम कोर्ट आदेश देगा। किसको आदेश देगा, सार्वजनिक अधिकारियों को, इशू टू गवर्नमेंट ऑफिशियल, सार्वजनिक अधिकारियों को आदेश देगा। अब इस तस्वीर के माध्यम से मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूं। यहाँ तस्वीर देखिए, बच्चे यहाँ पे बैठे हुए हैं पढ़ने के लिए क्लास में, और ये मास्टर साहब जो है ना बेंच पे पैर रख करके और चुपचाप से सो रहे हैं, मतलब एकदम पूरा अपना आ, आ, पूरा रेस्ट जो है ना यहीं पे निकाल रहे हैं। पता नहीं रात का नशा उतरा नहीं है कि क्या है ना, कुछ भांग वांग पी लिया होगा, जो भी है। तो अगर ये भांग पी के ऐसे सोया हुआ है तो इसको सुप्रीम कोर्ट कह रही है तुम अपना काम करो, और नहीं तो हम भेज रहे हैं, ठीक है, तुम्हारा हो जाएगा हिसाब, ठीक है ना। ये जो बेंच पर इसे लात रख के बैठे हो, समझते क्या अपने आप को, ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। किसके खिलाफ, मैंडमस। और ये मैंडमस लेके कौन गया, कोई भी जो जागरूक पर्सन है वो यहाँ पे जारी जा सकता है। तो जागरूक पर्सन क्या देखता है कि हमारे जो छोटे छोटे बच्चे हैं, देखो कितने भोले भोले बच्चे हैं, हमारे जो छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको पढ़ाने के लिए मास्टर साहब गए और मास्टर साहब बेंच पर लात रख के सो रहे हैं। अरे भैया ये क्या तरीका है, क्या तरीका है ये? तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या करेगा, परमादेश जारी करेगा। हम तुमको आदेश देते हैं कि अपनी ड्यूटी को सही तरीके से परफॉर्म करो, बच्चों को पढ़ाओ, नहीं तो फिर क्या होगा तुम समझ लो, तुम जो भांग जो पिया है वो सब उतर जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में आप रखिएगा। ये रीट का दूसरा है मैनमस। तो हम लोग इसी तरीके से आगे के रीट को भी पढ़ाएंगे, हमारा पूरा का पूरा वीडियो रीट के ऊपर में आपको मिल जाएगा। और ये जो हम लोग बताएंगे ये SSC, C H, C H S L, सीजीएल या रेलवेज और अलग दूसरे स्टेट्स के एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। यहाँ पे आपको एग्जाम का क्वेश्चन बनते हुए दिखेगा। तो हम रीट के लिए पूरे क्लास देखने के लिए आप हमारा ऑफिशियल चैनल जो कंपटीशन कम्युनिटी है उसको सब्सक्राइब कीजिए, उस पर लाइक कीजिए और वहाँ पे आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। Thank you, thank you very much.